तो गाइस इस वीडियो में तुमने सीखा कि दुरूबराटी के थमनेल को मुबाइल में कैसे क्रियेट करते हैं बट इसमें टाइम बहुत जादा लगता है तो क्यों ना दुरूबराटी के थमनेल को AI से क्रियेट करके देखा जाए एंड सिर्फ दुरुवयाटी के थम्नेल्स कोई नहीं बलकि Mr. Beast, Horror Story, Gaming Thumbnails and The Legend of Unman Season 4 का थम्नेल भी हम AI से क्रिएट करके देखेंगे तो लाइक किये भीना मच जाना क्योंकि तुमारी डिमांड पर वीडियो बना रहा हूं इसके लिए हमें जरूर पड़ेगी दो AI टूल्स की एक AI टूल हमारे थम्नेल्स को जनरेट करेगा एंड उनको जनरेट करने के लिए ओफियस सी बात है प्रॉंट भी चीए होगा तो उसके लिए भी हम AI का ही यूज़ करेंगे तो सबसे पहले आपको अपने फोन में Chrome ब्राजर को उपन कर लेना है तो सबसे पहले हम इस थम्नेल को AI से बना कर देखेंगे सबसे पहले जनरेट करेंगे प्रॉंट तो उपर सर्च बार में सर्च करना है आपको चैट जी पीटी फिर first site को open कर लेना है and sign up अगेरा कर लेना फिर corner में आपको three dot पे click कर देना है and इसे यहां से desktop site पे कर देना है क्योंकि prompt काफी बड़े होंगे I mean detail में generate होंगे so copy करने में problem होगा अब नीचे zoom करोगे तो एक message का option मिलता है तो उस पे आपको click कर देना है and यहां आपको कोई extra चीज copy करके डालने की जरूत नहीं है मैं जो बता रहा हूँ उसे type करो हर category के thumbnail पे work करेगा तो यहां type करो suggest me a YouTube thumbnail idea for this title तो ऐसा लिखने के बाद आपको आगे अपनी वीडियो का title लिख देना है like इस वीडियो के title को मैं यहां पे लिख देता हूँ stop eating this and detail analysis Indian masala ban and एक चीज का जान रखना की बड़ा title मत डालना क्योंकि यही title तुमारे thumbnail पर भी आएगा तो अब side में arrow का option है तो उस पे click कर देना है and तुम देख सकते हो कि prompt generate होना start हो चुका है and guys एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि starting में शायद यह आपको ज़्यादा detail में prompt generate करके नहीं देगा बट जैसे जैसे आप इससे thumbnail ideas लोगे detail में ही आपको prompt मिलेगा तो हमारा prompt generate हो चुका है अब यह जो first point है वहाँ से आपको copy करना है and नीचे तक इसे copy कर लेना है अब उसके बाद three dot पे tap करो and यहाँ से एक नया tap open कर लो अब यहाँ तुमको search करना है ideogram I know इसके बारे में काफी को पता होगा बट अब यह काफी बैतर हो चुका है so click on first site then इस तरह का interface तुमारे सामने आ जाएगा तो click on google then अपने gmail id को select कर लो then continue अब यहाँ से check box को fill करो and उसके बाद continue कर लो then यहाँ तुमको username create कर लेना है then उसके बाद यहाँ से submit कर दो and sign in तुमारा complete हो जाएगा and यहाँ तुमको कुछ images पहले सही generate QE मिल जाएगी तो नीचे plus पे click करो then यहाँ से अपने prompt को paste कर दो and नीचे scroll करने पर तुमें कुछ commands मिल जाते हैं जिनने आपको touch नहीं करना है क्योंकि नीचे आपको मिलता है magic prompt का option जो कि इसे automatically add कर देगा जरूरत परने पर and आपको इसे auto पे रखना है and ratio आपको 16 to 9 सेलेक्ट कर लेना है बाकी same रहने दो and उपर generate का option मिल जाता है तो उस पर click कर दो तो जब तक thumbnail generate हो रहे हैं तब तक मैं आपको इसकी कुछ condition बता देता हूँ कि इससे आप daily 20 thumbnails generate कर सकते हो and per generation पर आपको 4 thumbnails मिलेंगे तो total 80 thumbnails तुम daily generate कर सकते हो and अगर तुम daily एक वीडियो भी बनाते हो तो 80 thumbnails बहुत है तुमारे लिए तो एक तरह के से ये free ही है so ये देखो तुमारे thumbnails generate हो चुके है and ये कितने perfect बने है and text भी एकदम perfect है ये second thumbnail, ये third and fourth अगर पसंद नहीं आता है तो फिर से generate कर सकते हो and जो best लगता है उसे select करो then three dot पे tap करके यहां से download कर लो तो अब create करते हैं Mr.Beast के इस thumbnail को तो पहले इस arrow पे click करो then back आ जाओ उसके बाद उपर tabs पे आकर chat GPT वाले tab में आना है फिर नीचे message all option पे आपको tap कर देना है and यहां वही same चीज आपको type करनी है suggest me a YouTube thumbnail idea for this title and इस वीडियो का title है survive 100 days trap win 5 lakh dollar फिर side में आपको arrow पे click कर देना है and उसके बाद तुमारा जो thumbnail idea है वो generate होना है start हो जाएगा idea generate होने के बाद zoom out करो then starting से लेकर end तक select करके copy कर लो अब जाओ tabs में then यहां से ideogram वाले tab पर फिर नीचे आपको plus icon पे click कर देना है then उसके बाद पहले वाला जो prompt है उसे select करो and यहां से delete कर दो फिर नए prompt को paste कर दो and settings आपको same रखनी है and click कर दो generate वाले option पर तो हमारे thumbnails generate होना start हो चुके हैं तो अगर आप अभी तक ही studio को देख रहे हो and हमारे thumbnails generate होकर आचुके हैं and तुम देख सकते हो कितने अच्छे thumbnails इसने generate किये हैं and personally last वाला काफी बढ़िया है तो वही 3.0 पे click करके download कर सकते हो तो अब create करेंगे gaming thumbnail तो tabs वाला icon पे click करके chat GPT open कर लो then नीचे zoom करके message में वही same चीट type कर लेनी है and title में मैं randomly डाल देता हूँ only add short gameplay as tech 1 then arrow पे tap करते ही तुमारा thumbnail idea generate होना start हो जाएगा फिर generate होते ही starting से लेकर end तक copy करो from tabs में जाके ideogram AI को open कर लो then arrow पे tap करके back आजाओ then plus पे tap करके पहले वाले prompt को select करके delete कर दो then prompt को paste कर दो then click on generate and कुछ seconds rate करने के बाद तुमारे thumbnails ready है and काफी next level है and सारे thumbnails perfect है जो batch लगे उसे download कर लो and दुबारा से regenerate भी कर सकते हो तो अब create करेंगे horror thumbnail so back आकर chat GPT के tap को open करो then message में type करो same चीज and इस video का title है yellow dress वाली लड़की and आगे horror story ज़रूर लगाना and click करो arrow पे then थोड़ा wait कर लो so idea आने के बाद इसे select करो then copy अब आजाओ टैब स्विच करके ideogram पे then arrow से back करो and click plus icon and prompt को paste कर दो and click on generate and wait few seconds and results are amazing and font भी इसने situation के हिसाब से use किया है यार इसे तो मैं अभी डाउनलोड करूँगा तो अब create करेंगे the legend of anman season 4 के thumbnail को तो सबसे पहले chat GPT वाले tap पे आके message पे click करेंगे and same चीज को type करके अपनी वीडियो का title लिख देना है the legend of anman season 4 and arrow पे tap करते ही तुमारी coding स्टार्ट हो जाएगी अब idea आते ही से select करो then copy and taps को switch कर लो then back आकर plus पे tap करो and prompt को delete करके अपने prompt को paste कर दो and settings same है देख लो क्योंकि बाद में लोग इसे fake बोलते है अब generate पे click कर दो and वस थोड़ी देर wait करते ही तुमारे thumbnails तुमारे सामने and इसके results भी next level है and font और text काफी अच्छे से match करता है यार ये and background से लेकर character elements सब कुछ अब इसे कर लो download तो बस इसी तरीके से title डाल के prompt generate करो and उससे thumbnails को generate करो so video थोड़ी सी भी helpful लगी हो तो like तो जरूर करना and subscribe करके रखो मैं ऐसी ही helpful videos लाते रहता हूँ so thanks for watching bye झाल